नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार्ग तवा और कढ़ाई हर किसी के घर में होता है और इसका परियोग से आप अपने गुडलग को भी बढ़ाते हैं लेकिन आज हम बात करेंगे कि जब आप रोटी बनाते हैं तो कौन सी गलती भूल कर भी ना करें तो चलिए शुरुआत करते हैं अंतक बने रहेगा देखिए आपने कभी सोचा है कि आपके लाइफ में कई सारी टेंसन की वज़ा आपके किचन में इस्तेमाल होने वाला तवा कढ़ाई भी हो सकता है हां क्योंकि यह राहू का प्रतीक माना जाता है आपके किचन का राहू और जो तवा कढ़ाई है तो राहू जब आपके किचन का गरवर हो जाएगा लीट करने लगेगा तो पर परिसानी बढ़ेगी तो ऐसे में कुछ खास मानने ताएं जो आपके जीवन को टेंसन को दू हाई राहू का प्रतीक है इसलिए इसके प्रयोग में इसे साब्धानी रखनी चाहिए कभी भी रोटी बनाने के बाद तबा और सब्जी बनाने के बाद कढ़ाई ऐसे ही मत छोड़ दें नहीं तो इसके दुस्पर नाम भी आपको जहलने पड़ते हैं घर के जो मेन बैक्त रात के समय जूठे बरतन के साथ तबा और कढ़ाई नहीं रखें रात में दिन में भी नहीं रखें और सिंक में यानि कि बहुत सारे बरतन पढ़े हैं वहीं पर आपने रख दिया नहीं तो राहू एक्टिव हो जाएगा और फिर परेसानी बढ़ेगी और घर के जो बच् तबा यूँ ही रख कर मच छोड़ दें और साथ ही जब भी पहली बार आप रोटी बनानी सुरू करें सुबह किसमे या रात किसमे जब भी आप रोटी बनाते हैं तबे पर एक चुटकी नमक डाल कर फिर उसको कपड़े से पोच कर हटा दें और उसके बाद रोटी बनाना हटा दें यह कुत्ता के लिए अब गाय कुत्ता ना मिले तो आप कहीं भी पेड़ के नीचे रख दें वहां पर कोई भी जैसे चिडिया है खालेगी या फिर कोई जो चीटा बगरा होता है वो लोग खालेगा मानेता है ऐसा करने से घर पड़िवार में कभी बिपदा नहीं आती और घर से नकारत्मक उरजाएं भी दूर होती है सुक सम्रिद्धी का वास होता है और का तबा कढ़ाई को ऐसे जगह रखना चाहिए जहां पर बाहरी बेक्ति के उस पर नजरना पड़े तब अब तो हम बात करें अगर आपके आटे की आपके घर में आटा भी साना ज सब्सक्राइब की निसानी मानी जाती है और यह सुम नहीं है वास्तु सास्त के अनुसार तबा और कढ़ाई को कभी बी उल्टा नहीं रखना चाहिए माने तहां ऐसा करने से जीवन में कई तरह की दिक्कतें भी बढ़ जाती है और धन समन्दी मुस्किले परेसान करती है इसलिए आप इन बातों को ध्यान रखिए और जहां भी आप खाना बनाती है ना हमेशा ही दाहिने तरफ तबा कढ़ाई को रखिए और गैस के उपर कभी भी छोड़कर मत चले जाईए आप कहीं वीदर उदर काम खत्म हो जाए उतार कर समाल के रखिए और तीखी और नु पूरे साल में जब रोटी नहीं बनानी चाहिए तो क्या खाएंगे रोटी नहीं इस दिन पूरियां बनती है यानि सादा रोटी प्लेइन रोटी नहीं बनाए जाते तावा नहीं चड़ते कढ़ाई चड़ती है वह पांच दिन कौन से है देखिए सबसे पहली घर में पिंड चड़ाया जाता है उससे मिर्तक बैक्ति का सुक्ष मसरीर तैयार होता है आत्मा के साथ दरबार पर पहुंचाया जाता है तो इसलिए नहीं बनाया जाते दूसरी बात देखिए दूसरी बात यह है कि नाग पंचमी के दिन भी खीर पूरी हल्वा जैसी चीज़े ब बनाये जाती तब नाक के फन का परती रूफ होने के साथ राहू का भी परतीक है तो तबे को अगनी पर रखना मना होता है नहीं तो सर्पों को प्रेसानी होगी वह क्रोधित होंगे इसलिए किसी भी लोहे के बरतन को तब अगनी पर मत रखें नहीं आप लोहे के बरतन से का खाना काई सीतला से जो माता सेथा की पूजा होथी इस दिन इस दिन ब्रकिक बड़ाने का भोग उन परम अंचम भात alltså सचे मन से पूजा थी आरुख के वान होने का असरण आधा है और इस दिन रोटी नहीं बनती बलकि सीइख त्यमी के रोटी बनानесी यांट सास्तन के अनुसार इस तिति को माता लक्षमी का जन्म Shot Olayां भोग लगाकर इस दिन रोटक नहीं वनाना साही है मानलक्षमी नाराज हो जाती है अब एक और है और वो है दीपावली दीपावली के दिन को महानिशा की रात कहते हैं और इस दिन मा लक्षमी को प्रसंद करने के लिए तमाम तरह के परियोग करते हैं पकवान बनाया जाते हैं तो इस दिन भी तबा पे रोटी नहीं बनता बल्कि आप इस दिन फिर दोस्त हड़ जाता है अब घर में किसी को आप अड़ा के जयाता है उस दौर मिनल भी रोटी नहीं बनता है और यहें ऊंपधन के आम चीज हैं लेकिन हर भारती घर में रोटी बनती ही है तो कुछ दिन ऐसे हैं जब रोटी ना बनाए अब जैसे दुर्गास्टमी इस दिन साधा रोटी नहीं बनायाता है इस दिन पराठे बनाएए पूरियां बनाएए तलिये मज़े से खाईए क्योंकि जितना अच्छा आप दुर्गास्टमी के दिन खाते हैं उतना ही ज्यादा अच्छा आपका भाग ये उद्य होता है तो अब हम एक चोटी से और बात करेंगे पहला रोटी गाय का पिशला कुट्ता का ये तो आपको रहाल में करना है पर वह गलती है कौन सी ना करें अभी तक हमने बहुत स तो पिशला रोटी को तवे पर रहने दें फिर उतार के साइड में रख दें और तवे पर गरम तवे पर पानी मत दालिए इसके बाद जब आप रोटी यां बनाती है तो आटा गुति होंगी उसमें थोड़ा सा न थोड़ा सा दूद जरूर डालिए एक चमची सही समें के देंगे पकें सब्सक्राइए तो इन चोटे बातों का ध्यान रुखे ऐता है र簡़ चक्ला भीलन ऊछीजाम दोखा तो चक्ला बेलन अपके लिए धन संपनता का योग भी बनाता है और घर away नोब भी प्रेम बढ़ाता है वास्तु कहता है कि चकला बेलन जब भी आप खरी दें तो सुमूर्थ में खरी दिए अगर आप लकड़ी का चकला खरीदने जा रहे हैं तो इसे मंगलवार सनीवार के दिन और पंचक में बिल्कुल भी ना खरीदें बुद्धवार के दिन लकड़ी आ गया है आवाज हो रहा है तब तब आप कपड़ा एक डख दें फिर उसके उपर चकला रखके आप रोटी बनाए तो आवाज नहीं होगा क्योंकि ये आवाज होना चकला बेलन में अच्छा नहीं होता जीवन में प्रॉब्लम बढ़ाता है और अगर दोस्त चकला बेलन कीडे भी होते हैं जो चलते हैं तो बीमारियों पर भी प्रेसानी होगी इसलिए ध्यान रखें और समसे अंत में एक और बात चकला बिलन हमेशा ही सुखा कर रखें कभी भी चकले को उल्टा करके नहीं रखें नहीं तो घर में वास्तु दोस बढ़ जाता है और कभी भी इ पीच में या फिर आटे चावल के डब्बे पड़ ड्राम के उपर मत रखिये इससे धनानी होगा घर पड़िवार में मतवेद बढ़ेगा हम आपसे भी दालेंगे हर हर महादेब धन्यवाद